नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. शक संवत 1946, विक्रम संवत 2081, आज कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि और दिन शुक्रवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 18 अक्टूबर सन 2024। आज यानी 18 अक्टूबर से कार्तिक का महीना शुरू हो चुका है। आज सूर्योदय सुबह छह बजकर तेईस मिनट पर उदय होगा, तो वहीं सूर्यास्त शाम पाँच बजकर सैंतालीस मिनट पर होगा। आइए एक नजर डालते हैं दिन भर की सुर्खियों पर। Nayab Saini दूसरी बार हरियाणा के मुख्यमंत्री बने, तेरह मंत्री बनाए गए, सबसे ज्यादा पांच ओबीसी चेहरे तो वहीं दो महिलाएं। दुष्यंत चौटाला ने सीएम सैनी को दी बधाई, भाजपा के लिए सोशल मीडिया पर तीन पोस्ट की, बोले प्रदेश की प्रगति को गति मिलेगी। हरियाणा में चौबीस हजार सरकारी भर्तियों का रिजल्ट घोषित, ग्रुप सी और ग्रुप डी के पद भरे जाएंगे। सीएम सैनी ने शपथ ग्रहण से पहले घोषणा का दिया था भरोसा। हरियाणा कांग्रेस को झटका, कैप्टन अजय सिंह यादव ने अपने पद से दिया इस्तीफा, चुनाव में हार बनी वजह। सीएम Nayab Saini ने बुलाई कैबिनेट मीटिंग, शुक्रवार यानी आज होगी पहली बैठक। रेलवे टिकट की एडवांस बुकिंग अब दो महीने पहले होगी, अभी यात्रा से चार महीने पहले शुरू होती है। नए नियम एक नवंबर से होंगे लागू। दिल्ली श्रीनगर समेत देश भर में दिखाई दिया सुपरमून, चांद आकार में चौदह परसेंट बढ़ा और तीस परसेंट ज्यादा चमकीला नजर आया। भारत ने बनाया एशिया में सबसे छोटा टेस्ट स्कोर, छियालीस रन पर ऑल आउट हुई टीम इंडिया, कोहली अड़तीसवीं बार शून्य पर आउट। और इजराइल पर हमले के मास्टरमाइंड सिनवार की मौत, पीएम नेतन्याहू ने पुष्टि की, इजराइल सेना ने रूटीन ऑपरेशन में किया था हमला। और अब खबरें विस्तार से। चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार स्थित कृषि मौसम विज्ञान विभाग ने मौसम पूर्वानुमान जारी करते हुए बताया कि अरब सागर में एक कम दबाव का क्षेत्र बनने के कारण नमी वाली हल्की हवाएं चलेंगी। दूसरी तरफ 21 अक्टूबर तक राज्य में आमतौर पर मौसम खुश्क बना रहेगा। इसी बीच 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 में हल्के बादल छाए रहेंगे तथा हल्की गति से उत्तर पश्चिमी हवाएं भी चलने की संभावना बनी हुई है। इससे दिन के तापमान में हल्की बढ़ोतरी दर्ज की जाएगी, तो वहीं दूसरी तरफ रात के तापमान में भी गिरावट की संभावना बनी हुई है। राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और पंजाब में खेतों में पराली जलाए जाने के मामले भी सामने आना शुरू हो चुके हैं। हर साल इन दिनों वायु प्रदूषण का स्तर बढ़ जाता है, जिसके कारण इन दिनों में सांस लेने में भी तकलीफ तथा आंखों में जलन जैसी समस्याएं बढ़ जाती है। ऐसे में विशेषज्ञ गंभीर बीमारी से पीड़ित लोगों को खासतौर पर सुबह व शाम सतर्क रहने की सलाह दे रहे हैं। सांस्कृतिक स्रोत एवं प्रशिक्षण केंद्र यानी संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार के तत्वाधान में लेखा क्लर्क, लोअर डिवीजन क्लर्क और डाटा एंट्री ऑपरेटर के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। ये भर्तियां कॉन्ट्रैक्ट आधार पर की जाएंगी। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए इच्छुक हैं वह रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से या स्वयं जाकर अपने आवेदन जमा करवा सकते हैं। आवेदन करने की आखिरी तारीख अट्ठाईस अक्टूबर दो हजार चौबीस है। लोअर डिवीजन क्लर्क व डाटा एंट्री ऑपरेटर के पदों के लिए उम्मीदवार बारहवीं पास होने चाहिए तथा कंप्यूटर पर अंग्रेजी टाइप में पैंतीस शब्द प्रति मिनट या हिंदी टाइप में तीस शब्द प्रति मिनट की गति होनी चाहिए। वहीं लेखा क्लर्क के लिए आवेदक किसी भी विषय में स्नातक पास होनी चाहिए। न्यूनतम आयु अठारह वर्ष और अधिकतम आयु तीस वर्ष तय की गई है। इन पदों के लिए आपको ऑफलाइन आवेदन भेजने होंगे।
हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्ती का परिणाम जारी कर दिया है। अगर आपने भी ये परीक्षा दी है तो आयोग की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर रिजल्ट चेक कर सकते हैं। उम्मीदवार आयोग की website H S S C dot G O V dot in पर जाकर देख सकेंगे और डाउनलोड कर सकेंगे। विभिन्न विभागों में कुल मिलाकर चौबीस हजार आठ सौ पदों पर भरने के लिए परीक्षा का आयोजन करवाया गया था। हरियाणा के मुख्यमंत्री Nayab Saini ने बुधवार को पंचकुला में भाजपा विधायक दल की बैठक को संबोधित करते हुए भर्ती परीक्षाओं के परिणाम घोषित करने की तिथि की घोषणा की थी। उन्होंने कहा था कि उनके शपथ ग्रहण समारोह से पहले भर्ती परीक्षा के परिणाम घोषित कर दिए जाएंगे। उन्होंने कहा था कि पहले चौबीस हजार पदों पर भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी किया जाएगा, उसके बाद मैं शपथ लूंगा। हरियाणा में Nayab Saini ने दूसरी बार सीएम पद की शपथ ले ली है। सैनी राज्य के उन्नीसवें मुख्यमंत्री बन गए हैं। हालांकि मुख्यमंत्री की कुर्सी तक पहुंचने वाले वे ग्यारहवें नेता हैं। शपथ ग्रहण समारोह पंचकुला के दशहरा ग्राउंड में हुआ। इस समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में पीएम नरेंद्र मोदी शामिल हुए। शपथ ग्रहण में भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा, केंद्रीय मंत्री अमित शाह, नितिन गडकरी और राजनाथ सिंह के साथ अठारह राज्यों के सीएम व डिप्टी सीएम पे पहुंचे थे। सीएम सैनी के साथ तेरह मंत्रियों ने शपथ ली, जिनमें सबसे ज्यादा पांच चेहरे ओबीसी वर्ग से हैं। जाट, ब्राह्मण और एससी वर्ग के दो दो मंत्री बनाए गए हैं। इसके अलावा पंजाबी, राजपूत और वैश्य बिरादरी से एक एक मंत्री बनाया गया है। नए बनाए गए मंत्रियों में अनिल विज, कृष्णलाल पंवार, राव नरवीर सिंह, महिपाल ढांडा, विपुल गोयल और कृष्ण बेदी पहले मंत्री रह चुके हैं। इसके अलावा रणबीर गंगवा पिछली बीजेपी सरकार में डिप्टी स्पीकर थे। तो नए चेहरों की बात करें तो इनमें अरविंद शर्मा, श्याम सिंह राणा, आरती राव, श्रुति चौधरी और गौरव गौतम पहली बार मंत्री बने हैं। भाजपा ने हरियाणा में यूपी, राजस्थान और मध्य प्रदेश की तरह डिप्टी सीएम बनाने का फार्मूला नहीं अपनाया। नई सरकार बनते ही सीएम Nayab Saini ने आज यानी अठारह अक्टूबर की सुबह कैबिनेट की पहली मीटिंग बुला ली है, जिसमें विभागों का बंटवारा किया जा सकता है। Nayab Saini ने हरियाणा के सीएम पद के दूसरी बार शपथ ली है। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपस्थिति में शपथ ग्रहण के बाद अपनी पहली प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि नॉन स्टॉप हरियाणा के विकास और नवनिर्माण को गतिमान रखने वाले जनादेश के लिए सर्वप्रथम दो करोड़ अस्सी लाख अपने परिवारजनों का हार्दिक आभार। सीएम सैनी ने कहा कि मेरे जैसे एक सामान्य परिवार से आने वाले कार्यकर्ता को हरियाणा का मुख्य सेवक बनने का अवसर प्रदान करने के लिए मैं प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का आभार व्यक्त करता हूँ। प्रधानमंत्री जी, हरियाणा से आपका विशेष स्नेह हमें निरंतर परिश्रम करने के लिए असीमित ऊर्जा प्रदान करता है। विकास की नॉन स्टॉप यात्रा प्रदेश में सतत जारी रहेगी। पूर्ण बहुमत की तीसरी बार भाजपा सरकार पूरी ऊर्जा और उत्साह के साथ सुशासन, समानता और गरीब कल्याण के लिए काम करेगी। नेशनल हाईवे किसी भी देश की रीढ़ की हड्डी माने जाते हैं, क्योंकि देश से जुड़े तमाम ट्रांसपोर्ट की सुविधा नेशनल हाईवे द्वारा एक ही स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाई जाती है। हरियाणा सरकार राज्य में विभिन्न योजनाओं और सड़कों के विकास पर काम कर रही है। जींद शहर को छह नेशनल हाईवे से जोड़ने के लिए तेजी से कार्य किया जा रहा है। इनमें से एक सौ बावन डी नेशनल हाईवे बनकर तैयार हो चुका है और रोहतक से पंजाब जाने वाला नेशनल हाईवे भी पूरा हो गया है। बनने जा रहे नए हाईवे के बारे में बात करें तो सोनीपत से जींद के बीच सफर को आसान बनाने के लिए तीन सौ बावन ए नेशनल हाईवे का निर्माण कार्य चल रहा है। इस हाईवे की कुल लंबाई अस्सी किलोमीटर है और इसे दो हिस्सों में बांटा गया है, सोनीपत से गोहाना और गोहाना से जींद। वहीं जींद और पानीपत के बीच स्टेट हाईवे बनाने की योजना भी है। इससे जींद से पानीपत का सफर करने वालों को भी लाभ पहुंचेगा। साथ ही एक डी नेशनल हाईवे के बन जाने से जींद के निवासियों का अंबाला और चंडीगढ़ का सफर आसान हो गया है। अब यह सफर तीन चार घंटे का नहीं बल्कि दो घंटे में पूरा हो सकता है। दिल्ली और राजस्थान का सफर भी सुगम हो गया है। रोहतक जींद और नरवाना नेशनल हाईवे तीन सौ बावन डी की बात करें तो यह हाईवे भी बनकर तैयार हो चुका है और इससे जींद के लोगों का रोहतक, दिल्ली और पंजाब का सफर आसान हो गया है। पानीपत डबवाली नेशनल हाईवे की बात करें तो इस हाईवे का निर्माण कार्य जल्द शुरू होने वाला है। ये हाईवे करनाल, जींद, पानीपत, फतेहाबाद और सिरसा को जोड़ने का काम करेगा। साथ ही जींद के लोगों का सिरसा का सफर भी आसान बनाएगा। वहीं जम्मू कटरा और दिल्ली नेशनल हाईवे की बात करें तो इस हाईवे का निर्माण किया जा रहा है जो कि जींद जिले के पिल्लूखेड़ा से होकर गुजरेगा। ये हाईवे जम्मू कश्मीर और दिल्ली से जींद की कनेक्टिविटी को आसान करेगा। जींद जिले का तेजी से विकास होगा और उद्योगपतियों की नजरें भी जींद में उद्योग स्थापित करने पर होंगी। बेहतर रोड कनेक्टिविटी से जींद के आर्थिक और कॉमर्शियल गतिविधियों में वृद्धि होगी। जींद को हरियाणा की राजधानी बनाने की भी अटकलें लगाई जा रही हैं, जिससे कि इसके विकास में और तेजी आ सकती है। हरियाणा विधानसभा चुनाव से जुड़ी याचिका पर 17 अक्टूबर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। ये याचिका कांग्रेस की ओर से दायर की गई थी। इसमें वोटिंग काउंटिंग के दौरान ईवीएम में गड़बड़ी का आरोप लगाकर 20 विधानसभा सीटों पर दोबारा से चुनाव करवाने की मांग की गई थी। कांग्रेस ने इस याचिका पर जल्द से जल्द सुनवाई करने की गुहार लगाई थी। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई करते हुए याचिकाकर्ता को फटकार लगाई। कोर्ट ने कहा कि ऐसी याचिका दायर करने पर आप पर जुर्माना भी लगाया जा सकता है। आप कागजात सौंपिए, हम देखेंगे। मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़, न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा और न्यायमूर्ति जे बी पारदीवाला की पीठ ने याचिका खारिज करते हुए पूछा, क्या आप चाहते हैं कि हम चुनी हुई नई सरकार का शपथ ग्रहण रोक दें? बता दें कि 16 अक्टूबर को कांग्रेस की ओर से प्रिया मिश्रा और विकास बंसल ने हरियाणा विधानसभा चुनाव के दौरान 20 सीटों पर वोटिंग काउंटिंग में गड़बड़ी के आरोप लगाकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी। हरियाणा के पूर्व मंत्री अजय सिंह यादव ने वीरवार को कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने ये जानकारी एक्स पर पोस्ट की है। उन्होंने बताया कि कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को अपना त्यागपत्र भेजा है। उन्होंने एआईसीसी के ओबीसी विभाग के अध्यक्ष पद और कांग्रेस के प्राथमिक सदस्यता से भी इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने कहा कि इस्तीफा देने का फैसला बहुत कठिन था क्योंकि उनके परिवार का सत्तर वर्ष से पार्टी से जुड़ाव था। उनके पिता राव अभय सिंह उन्नीस सौ बावन में विधायक बने थे और उसके बाद उन्होंने पारिवारिक परंपरा को जारी रखा। अहिरवाल में राव इंद्रजीत सिंह के बाद सबसे कद्दावर नेता रह चुके कैप्टन अजय सिंह यादव के भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ पटरी नहीं बैठ पा रही थी। उनके हुड्डा के साथ मतभेद 2011 में उस समय शुरू हो गए थे जब सीएम पद पर रहते हुए हुड्डा ने उनसे वित्त विभाग वापस ले लिया था। कैप्टन कई बार भूपेंद्र सिंह हुड्डा की आलोचना करते हुए भी नजर आए हैं तो कई बार सराहना करने में भी कोई कसर नहीं छोड़ी। कैप्टन के बेटे चिरंजीव राव के चुनाव प्रचार में कांग्रेस ने स्टार प्रचारकों को रेवाड़ी नहीं भेजा। कैप्टन ने खुद कुछ प्रभावशाली नेताओं को अपने स्तर पर प्रचार के लिए बुलाया था। बेटे चिरंजीव राव की हार के बाद पार्टी के वरिष्ठ नेताओं के रुख को लेकर कैप्टन नाराज लगातार चल रहे थे। उन्होंने वीरवार को पार्टी की प्राथमिक सदस्यता व ओबीसी सेल के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है। विधानसभा चुनाव 2024 में चिरंजीव राव को भाजपा के लक्ष्मण सिंह यादव ने अट्ठाईस हजार सात सौ उनहत्तर मतों से हराया। हालांकि अभी कांग्रेस हाईकमान ने उनका इस्तीफा मंजूर नहीं किया है। कांग्रेस हाईकमान उनको मनाने की कोशिश कर सकता है क्योंकि अहिरवाल में कैप्टन अजय सिंह यादव बड़ा चेहरा है। गौरतलब है कि हुड्डा से नाराज होकर पार्टी छोड़ने वाले नेताओं की संख्या लगातार बढ़ रही है। चुनाव से ठीक पहले किरण चौधरी ने पार्टी छोड़ी थी और उससे पहले कुलदीप बिश्नोई पार्टी को अलविदा कह चुके हैं।
हरियाणा के जींद जिले की उचाना अनाज मंडी में बाजरे की आवक जोर पकड़ रही है। इस बार बाजरे का न्यूनतम समर्थन मूल्य या यूं कहें कि एमएसपी दो हजार छह सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल है, जबकि पिछली बार पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल था। हैफेड द्वारा बाजरे की सरकारी खरीद की जा रही है। अब तक बाईस सौ तिहत्तर क्विंटल बाजरा खरीदा जा चुका है। मंडी में पहुंचे किसानों ने बताया कि बाजरे का सरकारी भाव मिल रहा है और मंडी में पहुंचते ही बिक्री भी हो रही है। किसानों ने मंडी में आते ही बाजरे की सरकारी भाव पर खरीद होने पर खुशी जाहिर की है। किसानों ने बताया कि बोली या फिर भाव कम होने को लेकर किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं हो रही है। एमएसपी पर बाजरा बिक रहा है। इस सुगम व्यवस्था से किसानों को मंडी में ज्यादा समय तक ठहराव करने की भी आवश्यकता नहीं पड़ती। सरकारी हिदायत के अनुसार बहत्तर घंटे के अंदर फसल की पेमेंट किसानों के खाते में पहुंच जाती है। हरियाणा विधानसभा चुनाव में हार के बाद जहां महम सीट से पूर्व विधायक बलराज कुंडू ने फ्री बस सेवा बंद करने का फैसला लिया था, तो वहीं दूसरी ओर समालखा सीट से हार झेलने वाले पूर्व विधायक धर्म सिंह छोकर ने फ्री बस सेवा के संचालन को फिर से हरी झंडी दिखाई है। उन्होंने फ्री बस सेवा की शुरुआत साल दो हज़ार उन्नीस में की थी। ये बसें खानपुर मेडिकल कॉलेज, रोहतक पीजीआई आदि रूटों पर संचालित हो रही है। समालखा विधानसभा सीट से पूर्व कांग्रेस विधायक धर्म सिंह छोकर ने सोशल मीडिया पर जानकारी दी है कि आदर्श आचार संहिता लागू होने के चलते फ्री बस सेवा को बंद किया गया था, लेकिन अब आदर्श आचार संहिता हटने पर फिर से इन सेवाओं को शुरू कर दिया गया है, यानी बहाल किया गया है। इसी कड़ी में बुधवार को महिला स्पेशल दो बसों को पुराना बस स्टैंड से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। धर्म सिंह छोकर ने बताया कि इन महिला स्पेशल बसों में सुरक्षा के लिहाज से सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं, जीपीएस ट्रैकिंग सिस्टम से कनेक्ट है ताकि परिजन अपने बच्चों पर नजर रख सके। ये दोनों बसें रोजाना बस स्टैंड से रवाना होकर छात्रों को पानीपत बस स्टैंड पर छोड़ेंगी। अपनी हार को लेकर उन्होंने कहा कि हल्के की जनता जनार्दन का फैसला उन्हें मंजूर है। चुनाव में हार जीत लगी रहती है, लेकिन अपनी विधानसभा क्षेत्र के लोगों के हितों की आवाज उठाने से वो कभी पीछे नहीं हटेंगे। सुप्रीम कोर्ट द्वारा पराली जलाए जाने के मामलों में उल्लंघनकर्ताओं के खिलाफ मुकदमा न चलाए जाने को लेकर पंजाब और हरियाणा सरकारों को फटकार लगाते हुए दोनों राज्यों के मुख्य सचिवों को 23 अक्टूबर तक स्पष्टीकरण के साथ समक्ष होने के निर्देश दिए। उल्लंघनकर्ताओं के खिलाफ ठोस कार्रवाई न करने पर वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग को दोनों सरकारों के अधिकारियों के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई करने के भी निर्देश जारी किए गए हैं। पीठ ने कहा, यह कोई राजनीतिक मामला नहीं है। अगर मुख्य सचिव किसी के इशारे पर काम कर रहे हैं तो हम उनके खिलाफ भी समन जारी करेंगे। अगले बुधवार को हम मुख्य सचिव को बुलाकर सारी बातें पूछेंगे। कुछ नहीं किया गया है। पंजाब सरकार ने भी ऐसा ही किया है। यह रवैया पूरी तरह से अवहेलना करने का है। पंजाब सरकार को फटकार लगाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पिछले तीन सालों में यहाँ पराली जलाने का एक भी मुकदमा दर्ज नहीं हुआ है। किसानों को ट्रैक्टर उपलब्ध करवाने के लिए राज्य सरकार द्वारा केंद्र से धनराशि मांगने का भी प्रयास नहीं हुआ है। भारतीय रेलवे ने त्योहारी सीजन पर अपने रिटायर्ड कर्मचारियों को बड़ी खुशखबरी प्रदान की है। रेलवे द्वारा जारी अधिसूचना में कहा गया है कि रेलवे विभाग में कर्मचारियों की कमी को देखते हुए रिटायर्ड कर्मचारियों को एक बार फिर से कॉन्ट्रैक्ट बेसिस नौकरी पर रखा जाएगा और इसके लिए हर जोन के जनरल मैनेजर को यह अधिकार दिया गया है। रेलवे बोर्ड ने सभी जोन के जनरल मैनेजरों को लिखे एक सर्कुलर में बताया है कि सुपरवाइजर और स्टाफ की कमी को देखते हुए रेलवे को काफी परेशानियां झेलनी पड़ रही हैं। ऐसे में रिटायर्ड कर्मचारियों को नौकरी पर रखने का फैसला लिया गया है। हालांकि ये एक कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की जॉब होगी जिसमें कोई भी कर्मचारी दो साल या फिर पैंसठ साल की आयु जो भी पहले हो तक नौकरी कर सकता है। रेलवे बोर्ड ने अपने आदेश में स्पष्ट किया है कि नॉन गैजेटेड रेलवे स्टाफ जो कि अपने रिटायरमेंट के समय पे लेवल एक से लेकर पे लेवल सात तक काम कर रहा हो, उसे उसी लेवल पर या फिर से हायर किया जाएगा। नौकरी की पूरी अवधि के दौरान इन कर्मचारियों को कोई इंक्रीमेंट, डीए और एचआरए का लाभ नहीं मिलेगा। भारतीय रेलवे ने एडवांस टिकट बुकिंग के नियमों में बदलाव किया है। पहले टिकट बुकिंग यात्रा से 120 दिन पहले शुरू हुआ करती थी, अब इसे घटाकर 60 दिन कर दिया गया है। नया फैसला 1 नवंबर 2024 से लागू होगा। रेल मंत्रालय के मुताबिक एडवांस ट्रेन टिकट बुकिंग के नए नियमों का पहले से बुक किए गए टिकटों पर कोई असर नहीं पड़ेगा। साथ ही विदेशी पर्यटकों के लिए तीन सौ पैंसठ दिनों की डेडलाइन में भी कोई बदलाव नहीं किया गया है। अभी टिकट बुकिंग आईआरसीटीसी की वेबसाइट, ऐप और रेलवे के बुकिंग काउंटर से होती है। आईआरसीटीसी से हर दिन बारह दशमलव तीन आठ लाख टिकट बुक होते हैं। एडवांस रिजर्वेशन पीरियड कम होने से आईआरसीटीसी की ब्याज और कैंसिलेशन से कमाई कम होगी। इसका असर उसके शेयर पर भी दिख रहा है। कंपनी का शेयर तकरीबन ढाई परसेंट नीचे यानी आठ सौ सत्तर रुपए पर बंद हुआ है, तो वहीं एक महीने में शेयर छह परसेंट टूट चुका है। टेक कंपनी रियलमी ने फेस्टिव सीजन को देखते हुए भारतीय बाजार में अपना नया स्मार्टफोन P1 speed launch कर दिया है। इस स्मार्टफोन में 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 6.67 इंच का फुल एचडी प्लस डिस्प्ले दिया गया है। P1 speed smartphone में 45 वाट चार्जिंग सपोर्ट के साथ कंपनी ने 5000 mAh की बड़ी बैटरी भी दी है। परफॉर्मेंस के लिहाज से स्मार्टफोन में एंड्रॉइड 14 पर बेस्ड और रियलमी UI 5.0 operating system पर काम करने वाला मीडियाटेक डायमेंसिटी 7300 चिपसेट दिया गया है। भारतीय बाजार में कंपनी इसे दो रैम और दो स्टोरेज ऑप्शन में पेश किया है, जिसकी शुरुआती कीमत की बात करें तो पंद्रह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए रखी गई है। बायर्स इसे कंपनी की वेबसाइट और ई कॉमर्स वेबसाइट से खरीद पाएंगे। कंपनी इसके दोनों स्टोरेज वेरिएंट पर दो हजार रुपए का डिस्काउंट ऑफर कर रही है। फोटोग्राफी और वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए P1 speed smartphone के बैक पैनल पर 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, जबकि सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए स्मार्टफोन में 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। सेंसेक्स चार सौ चौरानवे अंक की गिरावट के साथ इक्यासी हजार छह के स्तर पर क्लोज हुआ, तो वहीं निफ्टी में भी 221 अंक की गिरावट रही और ये चौबीस हजार सात सौ उनचास के स्तर पर बंद हुआ। सेंसेक्स के 30 शेयरों में से 21 में गिरावट और 9 में तेजी दिखाई दी। निफ्टी के 50 शेयरों में से 41 में गिरावट और 9 में तेजी रही। एनएसई के आईटी सेक्टर को छोड़कर सभी सेक्टर गिरावट के साथ बंद हुए। रियल्टी सेक्टर सबसे ज्यादा यानी तीन दशमलव सात छह परसेंट गिरा। HDFC bank, Mahindra and Mahindra, Bharti Airtel और आईसीआईसीआई बैंक ने बाजार को सबसे ज्यादा नीचे गिराया, जबकि इन्फोसिस, लार्सन एंड टुब्रो और टेक महिंद्रा ने बाजार को ऊपर खींचने का काम किया। 10 ग्राम 24 कैरेट सोने का भाव दो सौ सत्तावन रुपए बढ़कर छिहत्तर हजार आठ सौ दस रुपए पहुंच गया है, तो वहीं चांदी की कीमत अट्ठासी रुपए की तेजी के साथ यह इक्यानवे हजार छह सौ रुपए प्रति किलोग्राम के भाव पर बिक रही है। इसी साल चांदी उनतीस मई को अपने ऑल टाइम हाई यानी चौरानवे हजार दो सौ अस्सी रुपए प्रति किलोग्राम के स्तर पर पहुंच चुकी है। दिल्ली में 10 ग्राम 22 कैरेट सोने की कीमत की बात करें तो इकहत्तर हजार सात सौ पचास रुपए और 10 ग्राम के ही 24 कैरेट सोने के भाव अठहत्तर हजार दो सौ साठ रुपए है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।